नमस्कार दोस्तों, अब हम आ पहुंचे हैं सालासर बालाजी के अंजनी माता के मंदिर के सामने। अब इस वक्त खड़े हैं। कहते हैं कि यहाँ जब बालाजी के मंदिर में हनुमान जी का दर्शन करते हैं तो अंजनी माता के मंदिर का भी दर्शन करना चाहिए। हनुमान जी की माता जी थी अंजनी, और उन कई भक्तगण तो यहाँ अंजनी माता के मंदिर से और सालासर बालाजी के मंदिर तक का अलग अलग तरीके से पेट पलावना वगैरह कई तरीके से जाते हैं। इसके पीछे भी एक गहरी आस्था है। कहते हैं कि जब भी हनुमान जी का दर्शन किया जाए तो उनकी माता के दर्शन भी अवश्य करनी चाहिए। और जहाँ भी आप देखेंगे कि हनुमान जी के जहाँ भी मंदिर होंगे वहाँ पास ही में माता अंजनी का मंदिर भी जरूर होगा। अब हम माँ अंजनी के मंदिर के गर्भगृह में आ पहुँचे हैं, जहाँ पर सामने माँ अंजनी की एक दिव्य प्रतिमा लगाई गई है, जिसके गोद में हनुमान जी महाराज अपने पुत्र को माँ अंजनी उठाए हुए हैं। ऐसी दिव्य प्रतिमा है, अलौकिक प्रतिमा है। इसकी भी अपनी एक महिमा होती है। जब भी हनुमान जी के मंदिर में आएँ तो माता अंजनी के मंदिर में भी जरूर आएँ। कहते हैं माँ से बेटे तक का ये सफ़र और आपकी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए वेग प्रदान करता है। और कहते हैं कि आप जैसे जानते भी हैं कि माँ की कही हुई बेटा बात कभी नहीं टालता, तो माँ अंजनी के मंदिर में आने का ये भी एक फ़ायदा है कि माँ अंजनी से भी आप वही अरदास करें जो हनुमान जी से करते हैं, तो वो अरदास कहते हैं कि जल्दी पूर्ण होती है। और माँ अंजनी के दिव्य दर्शन आप इस चैनल के माध्यम से भी कर रहे हैं। एक दिव्य प्रतिमा प्रतिस्थापित की गई है मंदिर के गर्भगृह में और आशीर्वाद देने की मुद्रा में, और हाथ में हनुमान जी महाराज के। माता अंजनी के मंदिर के व्यवस्थापक एवं पुजारी हैं श्री ऋषिराज जी पुजारी। हम उनसे बात करते हैं और जानते हैं इस मंदिर का क्या इतिहास रहा, कब ये मंदिर बनाया गया और यहाँ के मंदिर की महिमा के बारे में और व्यवस्थाओं के बारे में जानेंगे ऋषिराज जी पुजारी से।
श्री अंजनी माता का मंदिर का निर्माण उन्नीस तेरह मई उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ है। इनके प्रथम पुजारी हुए स्वर्गीय श्री पन्नाराम जी भजनी, जिन्होंने मंदिर अंजनी मैया का खूब भक्ति भाव, खूब पाठ पूजा किया, उनकी स्थापना की हुई है। और जो भी मंदिर में यहाँ औरतें और अपनी मनोकामना मांगती है, माँ उनकी सबकी पूरी करती है। बालाजी के जो भी यात्री आते हैं लगभग यहाँ दर्शन करने के लिए अंजनी माता मंदिर में पहुँचते हैं। बोलो अंजनी माता की जय।
यहाँ की व्यवस्थाओं के बारे में मैं जानना चाहूँगा कि जो भी यहाँ श्रद्धालु आते हैं उनको किस प्रकार से यहाँ क्या व्यवस्थाएं दी जाती है।
यहाँ पानी की, बिजली की और यहाँ जो लोग आते हैं उनको प्रसाद वगैरह खूब वितरण किया जाता है। सुहाग की चीज़ें दी जाती है, चुनड़ी वगैरह यहाँ मंदिर में प्रसाद के रूप में दी जाती है।
यहाँ के पूजन के लिए एक विशेष कुछ जो माँ अंजनी को हम अर्पण करें तो हमारी अरदास पूर्ण हो, इस संबंध में भी कुछ बताना चाहेंगे?
यहाँ सुहाग की चीज़ें चढ़ाई जाती है, माँ को चुंदड़ी भी चढ़ाई जाती है, रोली मोली से पूजा की जाती है। अष्टमी के दिन पूजा की जाती है मैया की, अंजनी माँ की।
बिल्कुल, और जो पूर्णिमा के दो बड़े मेले होते हैं वही मेले अंजनी माँ के मंदिर के भी मेले होते हैं।
आसोज में आसोज में मेला आता है पूर्णिमा को और चैत्र में आता है। हनुमान जयंती को और चैत्र पूर्णिमा को दो मेले जो बालाजी के यात्री आते हैं वही यहाँ मेला होता है।
बिल्कुल, और कहते हैं कि सालासर बालाजी या हनुमान जी का जहाँ भी मंदिर होता है वहाँ अंजनी माँ का मंदिर भी अवश्य रूप से होता है और माँ से बेटे तक के इस सफ़र को एक तीर्थ के समान माना जाता है। ये था हमारा आज का विशेष कार्यक्रम, विशेष एपिसोड सालासर बालाजी माता अंजनी के मंदिर पर जाना हमने उनका क्या इतिहास है, किस तरह यहाँ पर ये मूर्ति प्रतिष्ठित हुई और किस तरह लोगों की आस्था जुड़ी हुई है और किस तरह से आज इनकी जो सालासर की व्यवस्थाएं हैं वो किस तरह चल रही है, सभी जानकारियां हमने हासिल की। ये था हमारा आज का विशेष कार्यक्रम सालासर बालाजी से। कैमरामैन गुलाब प्रजापत के साथ मैं हूं नागेश कुमार कौशिक। धन्यवाद।